एक बार की बात है, एक गहरे और सुंदर समुद्र में बहुत सी मछलियाँ रहती थीं। इनमें से एक छोटी मछली का नाम था मिन्नी। मिन्नी बहुत ही चंचल और जिज्ञासु थी। उसे समुद्र के हर कोने की खोज करने में बहुत मजा आता था। एक दिन मिन्नी ने सुना कि समुद्र के सबसे गहरे हिस्से में एक चमकता हुआ मोती है, जो बहुत ही अद्भुत और जादुई है। उसने इस मोती को देखने का निश्चय किया। उसने अपनी सबसे अच्छी दोस्तों को बुलाया, गोल्डी, जो सुनहरी मछली थी, और ब्लू, जो नीले रंग की छोटी मछली थी। मिन्नी ने कहा, दोस्तों, मैंने सुना है कि समुद्र के सबसे गहरे हिस्से में एक जादुई मोती है। क्यों न हम उसे ढूँढने चले? गोल्डी ने कहा, यह बहुत रोमांचक है। मैं तो जरूर चलूँगी, ब्लू ने कहा, मैं भी चलूँगा, लेकिन हमें सावधान रहना होगा। गहरे समुद्र में बहुत से खतरनाक जीव होते हैं। तीनों ने अपने साहस को समेटा और यात्रा पर निकल पड़े। चलते चलते उन्हें बहुत सी अजीबोगरीब चीजें और जीव दिखाई दिए। उन्होंने रंग बिरंगी मूँगे की चट्टानों, चमकते हुए जेलीफिश और हंसमुख डॉल्फिन्स को देखा। लेकिन जैसे जैसे वे गहरे समुद्र की ओर बढ़े, रास्ता कठिन होता गया। अचानक एक बड़ी और भयानक शार्क उनके सामने आ गई। मिन्नी और उसके दोस्त डर गए, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। मिन्नी ने कहा, हम सब साथ हैं, तो हम इससे भी निपट सकते हैं। गोल्डी ने अपनी तेजी का उपयोग करते हुए शार्क का ध्यान भटकाया और ब्लू ने एक गुप्त रास्ता ढूंढ लिया जिससे वे शार्क से बच सकते थे। तीनों मिलकर उस कठिनाई से निकल गए और आगे बढ़ते गए। आखिरकार उन्होंने उस जादुई मोती को देख लिया। वह बहुत ही चमकीला और सुंदर था। मोती को देखकर मिन्नी और उसके दोस्त बहुत खुश हुए। ब्लू ने कहा, हमने इसे ढूंढ लिया। यह तो अद्भुत है, गोल्डी ने कहा। हाँ, यह हमारी दोस्ती और साहस का प्रतीक है, मिन्नी ने कहा। अब हम इसे अपने साथ नहीं ले जाएँगे, बल्कि यहीं छोड़ देंगे ताकि अन्य मछलियां भी इसका आनंद ले सकें। तीनों ने मोती को उसी जगह छोड़ दिया और खुशी खुशी अपने घर लौट आए। इस यात्रा ने उन्हें सिखाया कि साहस और दोस्ती से हर कठिनाई को पार किया जा सकता है। और इस तरह मिन्नी, गोल्डी और ब्लू की दोस्ती और साहस की कहानी पूरे समुद्र में मशहूर हो गई।